हरे Krishna दोस्तों, मेरा नाम है dr Prateek chauhan। इंटरनेट पर और यूट्यूब पर आजकल एक मेडिसिन का बहुत जिक्र चल रहा है जो कि पूरे शरीर को गोरा करती है। जी नहीं, बर्बेरिक की फिल्म के बारे में नहीं बात कर रहा हूँ मैं। एक मेडिसिन है Glutathione. Glutathione की यहाँ बात चल रही है और कहना तो नहीं चाहिए बट मेरे पास भी बहुत सारे ऑफर्स आए हैं अलग-अलग कंपनियों, कंपनियों के कि ये हमारा प्रोडक्ट है, Glutathione से बना हुआ है और इसके बारे में आप अपने व्यूअर्स को बताइए। तो मैं, तो मैंने उनसे यही कहा कि जो भी प्रोडक्ट अगर वो नुकसान देने वाला होता है और मुझे पता है कि भविष्य में जाकर वो नुकसान देगा, तो मैं किसी भी प्रोडक्ट के बारे में अपने चैनल पे मैं नहीं बताऊंगा, क्योंकि जो लोग मुझे सब्सक्राइब किए हुए हैं या जो लोग मुझे पसंद करते हैं या जो लोग मुझे देखते हैं वो एक ट्रस्ट के साथ मुझसे जुड़े हुए हैं। वो ट्रस्ट उनका ये है कि ये बंदा झूठ नहीं बोलेगा, ये, ये डॉक्टर झूठ नहीं बोलेगा, विश्वासघात नहीं करेगा। तो अब Glutathione है क्या? आप में से बहुत सारी माताओं बहनों ने यूज़ किया होगा या फिर आप लोग यूज़ कर रहे होंगे या फिर यूज़ करने के बारे में सोच रहे होंगे। तो मैं Glutathione के बारे में बता दूं, ये जनरली हमारे शरीर के अंदर ऑलरेडी पाया जाता है, लीवर के अंदर और बहुत सारे प्लांट्स में भी पाया जाता है ये, और प्रकृति में पाया जाता है Glutathione. इसका फंक्शन क्या है? इसका फंक्शन, मेन फंक्शन जो आजकल लोग बता रहे हैं, इसका जो मेन फंक्शन है और जो क्लिनिकली प्रूव हुआ है लेबोरेटरी में, इसका जो मेन फंक्शन है वो है हमारे मेलानिन को ब्लॉक करना। अब मेलानिन को ब्लॉक करना कैसे होता है? हमारे शरीर में एक एंजाइम निकलता है जिसको हम बोलते हैं टायरोसिन एंजाइम, हमारे शरीर में निकलता है जो कि मेलानिन के प्रोडक्शन में काम आता है, यानी कि मेलानोजेनेसिस की प्रक्रिया वो करता है। ठीक है, अगर हमारे शरीर में ये टायरोसिन नहीं निकले, ये एंजाइम अगर ना निकले, तो फिर मेलानिन नहीं बनेगा, मेलानिन बनना, बनना कम हो जाएगा, जिससे कि हमारी त्वचा गोरी हो जाती है पूरे शरीर की। अब आप लोग तो बहुत खुश हो गए क्योंकि आपको लगता है कि अब हमें प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए क्योंकि ये तो अंदर से ही गोरा हमें कर रहा है। लेकिन रुको, कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती है। ये जो टायरोसिन है जिसको ये ब्लॉक करता है, जिस एंजाइम को ये ब्लॉक करता है, ये हमारे शरीर के दूसरे हिस्सों पे भी काम करता है, जैसे हमारे डोपामिन पे, हमारे एड्रेनलिन ग्लैंड पे, हमारे थायराइड पर, हमारे पिट्यूटरी ग्लैंड पर, हमारे दिमाग के कई हिस्सों को, कई हिस्सों पर वर्क ये करता है।
ये वर्क करता है नोरिपाइनेफ्रिन पर, जो कि हमारे दिमाग के लिए बहुत ज़रूरी है। तो जब हम इसको ब्लॉक करते हैं, जब हम Glutathione जब लेते हैं, तो ये चीज़ जो ये टायरोसिन है ब्लॉक हो जाता है। तो पहले तो ये मेलानिन के प्रोडक्शन को रोक देता है, जिससे आपको लगता है कि आप गोरे हो गए। दूसरा, अब इससे क्या क्या चीज़ें आपके सामने आएंगी, चलो इससे तो आपको फ़ायदा मिला, लेकिन जब आप छोड़ते हो तो मेलानिन का प्रोडक्शन बहुत तेज़ी से बढ़ेगा, जिससे कि आप काले हो जाओगे, पहले से भी ज़्यादा काले आप हो जाओगे, ठीक है। क्योंकि इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें इंटरनेट पर सर्च करने के बाद में मैं दो या तीन दिन में ये वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ। बहुत ध्यान से आप सुनिएगा इसको और आप खुद डिसाइड कीजिए कि हम ये लें या ना लें। ये चीज़ मैं आपको सजेस्ट नहीं कहूँगा, ये चीज़ आपको खुद को सजेस्ट करनी है कि आप ये चीज़ लें या ये चीज़ आप ना लें। जैसे मैंने बर्बेरिस एक्यूफोलियम के बारे में कहा था, वो मेलानिन पे काम नहीं करती है या वो टायरोसिन हार्मोन को ब्लॉक नहीं करती है, वो केवल स्किन की ग्लैंड्स पे काम करती है, जो कि स्किन की ग्लैंड्स पे जाके स्टिमुलेट करते हैं कि आप वर्क करो ठीक से, अगर वर्क नहीं कर रहे हो तो, जिससे चेहरे पे चमक आती है। लेकिन ये जो Glutathione है ये टायरोसिन को ब्लॉक करता है। बार बार मैं इसीलिए कह रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ सके कि क्या काम करता है। आप खुश हो गए कि हमारी त्वचा अब गोरी हो जाएगी, अब हमें गोरा होने का साधन मिल गया। मैंने भी इस चीज़ को कह दिया है कि ये मेलानिन के प्रोडक्शन को रोकता है। हमारे शरीर के अंदर जितना ज़्यादा मेलानिन होगा हमारा शरीर उतना ही काला होगा। हमारे शरीर के अंदर मेलानिन जितना कम होगा हमारा शरीर उतना ही गोरा होगा। ये मेलानिन को बनने से ही रोक रहा है तो हमारा शरीर गोरा हो जाएगा ऑटोमेटिकली, ठीक है। बहुत सारे यूट्यूबर बताते हैं आपको ये, क्योंकि कंपनियां उनको भी ऑफर करती हैं, जैसे मुझे किया, और काफ़ी मोटी तगड़ी रकम से उन्होंने ऑफर किया, ठीक है। तो <clears throat> अब क्या होता है कि मैंने इसको इंटरनेट पर सर्च किया कि मुझे लोगों को बताना चाहिए कि ये क्या चीज़ है। पता तो मुझे पहले से ही था, बट जो क्लिनिकल प्रूविंग है ये वो क्या कहती हैं, जो लेबोरेटरी टेस्ट है वो क्या कहते हैं। ग्लूटा Glutathione मेनली वर्क करता है जहाँ पे आपको कैंसर हो और कैंसर के जो कीमोथेरेपी आपको होती है उसके साइड इफेक्ट से आप बच जाएं, तो वो Glutathione आपको बहुत कम मात्रा में दिया जाता है। इंट्रावेनस आपके मतलब ड्रिप में वो लगाया जाता है। अब क्या होता है कि अब कंपनियों को लगा कि धीमे धीमे ये हमारे जो थायरोसिन एंजाइम को रोकता है, जिस जो कि मेलानिन के प्रोडक्शन में काम आता है, इसलिए हम इसको स्किन लाइटनिंग, स्किन वाइटनिंग के नाम से हम इसको लॉन्च कर दें, ठीक है। अब क्या होगा उससे, जब वो ब्लॉक करेगा, मेरे पास सबूत है जी, 370 पन्ने का मेरे पास में सबूत है, मैंने सारे सबूत इकट्ठे किए हुए हैं ताकि मैं आप लोगों के सामने रख सकूं। ये एक एक करके खोलूंगा जी मैं सबके सबूत, ठीक है। <laughs> तो मजाक की बात नहीं, मैंने ये बहुत अच्छे से रीड किया है और आप भी जाके इसको सर्च करना, ठीक है। तो ये डोपामिन के सिक्रेशन को भी रोक देगा, ठीक है। ये आपके नॉरफिनेफ्रिन्स के प्रोडक्शन को भी रोक देगा, ये आपके एड्रेनलिन के अंदर जो हार्मोन निकलते हैं उसको भी रोक देगा, उसके थायराइड को भी रोक देगा और पिट्यूटरी ग्लैंड को भी रोक देगा। जिन लोगों ने ये लिया है और लेबोरेटरी ने जिस पर टेस्ट किया है, उनके अधिकतर लोगों के थायराइड के फंक्शन में गड़बड़ी पाई गई कि इनका थायराइड अब ठीक से वर्क नहीं करता है। पिट्यूटरी ग्लैंड में गड़बड़ी पाई गई कि इनका पिट्यूटरी ग्लैंड ठीक से वर्क नहीं कर रहा है। डोपामिन में कमी पाई गई और उन उन्हें लगा कि और उन्होंने पाया कि जो मेल और फीमेल की जो सेक्सुअल ड्राइव है, सेक्स करने की जो इच्छा है, वो काफ़ी हद तक कम हो गई और जो एंजॉयमेंट जो उसमें होता है, मतलब कि ऑर्गेज्म जो होता है, वो होना बंद हो गया है। इसका मतलब आपकी सेक्सुअल लाइफ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी ये लेने के बाद। दूसरा, आपके जो हार्मोन है जो कि रेस्पॉन्स करता है एकदम डर को, फियर को, एंग्जाइटी को, वो होना बंद हो जाएगा। अगर आपके सामने शेर भी आ जाए तो आप फिर खड़े हो जाओगे बुद्धों की तरह कि मुझे क्या करना है, पता ही लगेगा आपको। बॉडी का जो आपका नेचुरल रेस्पॉन्स है वो आपका ख़त्म हो जाएगा, कम हो जाएगा, ख़त्म भी नहीं हुआ तो। तो फिर यदि दस बंदे खड़े हैं, अगर दस बंदे एक सेकंड के अंदर भागते हैं तो आप पाँच सेकंड के अंदर भागना शुरू करोगे जब आपको समझ में आएगा, क्योंकि फिर आप ट्यूबलाइट बन जाओगे, ठीक है। और इतने में तो शेर तो काम ख़त्म कर ही देगा आपका, तो ये आपको बुद्धू बना देगा। पिट्यूटरी ग्लैंड और थायराइड ग्लैंड ये हमारी मास्टर ग्लैंड होती है, हमारे शरीर को पूरे फंक्शन को कंट्रोल करती है, ठीक है। जैसे कि क्लास में बच्चे हैं, क्लास का जो टीचर है उनको सबको कंट्रोल कर रहा है और क्लास टीचर को बाहर निकाल दो, बच्चे कैसे उधम मचाते हैं क्लास के अंदर। तो ऐसे ही हमारी बॉडी तरह तरह के रेस्पॉन्स करना शुरू कर देंगे। आपको डायबिटीज़ हो सकती है, आपको ब्लड प्रेशर हो सकता है, आपको कैंसर भी हो सकता है इवन। और जब मेलानिन का प्रोडक्शन रुकेगा तो कैंसर के चांस में सबसे ज़्यादा आप आ जाते हो। कुछ दिनों आप रुकिए, जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ यही चीज़ें आपको साइंस दस बारह साल में बताएगी और इसको बैन कर देगी। जैसे बहुत सारे मेडिसिन पे उसने ऑलरेडी बैन किया हुआ है, दस बारह साल उसको यूज़ किया, बना बड़ा बेनिफिट लगा और फिर बाद में बैन कर दिया उनके साइड इफेक्ट को देखते हुए। तो अभी तो मैं ये चीज़ आपको बता रहा हूँ, बाद में इस बाद में इसको जाके कुछ कंट्रीज़ ब्लॉक करेंगी, बंद करेंगी इसको, केवल ऑथराइज सेंटर पे ही ये पाया जाएगा। और मैं कह रहा हूँ आपसे कि फार्मास्यूटिकल कंपनी जो होती है केवल अपना बेनिफिट देखती हैं, आपका बेनिफिट नहीं देखती हैं। वो तो आपको कुछ भी खिला दे, कुछ भी पिला दे आपको ठीक करने के नाम पे। गोरा ही होना है तो इतने बड़ा इशू नहीं है उसमें, आप केवल आप एक्सरसाइज कीजिए, रेस्पिरेशन की आप एक्सरसाइज कीजिए, बर्वे की फिल्म लीजिए, वो नेचुरल है, नॉर्मल है। गर्मियों में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप अपनी स्किन को फेयर कर सकते हो नेचुरल तरीके से, विदाउट एनी साइड इफेक्ट, क्योंकि मुझे ही पता है, मैंने भी किया है उसको, तो मुझे पता है उसका रिजल्ट क्या होता है। हर गर्मी में आप वो करें, स्किन की बीमारी से आप दूर रहोगे और बहुत सारी चीज़ें आपके अंदर इंप्रूवमेंट हो जाएगी, वेट आपका घट जाएगा उससे।
भूख आपकी बढ़ेगी बट वेट घटेगा उससे, ठीक है। डाइजेशन आपका इम्प्रूव हो जाएगा, आपके जो सोचने समझने की शक्ति है वो इम्प्रूव हो जाएगी, आपकी याददाश्त तेज़ हो जाएगी। एक बार जो याद कर लोगे कभी नहीं भूलोगे आप वो। तो मैं ये वो बताऊंगा, बट वो गर्मियों के मतलब की चीज़ है, सर्दियों के मतलब की चीज़ नहीं है वो, ओके। तो किसी भी तरह के अगर प्रोडक्ट होते हैं तो उन पर आँख मूंद के बिलीव ना करें, आँख मूंद के उन पर विश्वास ना करें, जाने कि वो क्या चीज़ है, इंटेंट भरा पड़ा है इन चीज़ों से, ठीक है। और अगर नहीं पता है और आप मुझे अगर फॉलो करते हैं तो मुझे बताएं, मैं उसके बारे में सर्च करूंगा और अपने लेवल से उसकी छानबीन करके आप लोगों के सामने लेके आऊँगा। तो Glutathione से क्या नुकसान है? एक तो आपकी सेक्स लाइफ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, मेल की और फीमेल की दोनों की, जो कि दोनों नहीं चाहते कि ऐसा हो। गोरा होने के चक्कर में आप ये लाइफ ख़त्म कर लोगे अपनी। दूसरा, आप बुद्ध बन जाओगे। तीसरा, आपका थायराइड भी डिसफंक्शन कर सकता है, पिट्यूटरी ग्लैंड आपकी ठीक से फंक्शन नहीं करेगी, एड्रिनल ग्लैंड जो कि किडनी के ऊपर होती है वो ठीक से फंक्शन नहीं करेगी, पूरी बॉडी आपकी डिस्टर्ब हो जाएगी और ज़िंदगी दस साल और कम हो जाएगी। और क्या होगा उससे, सारी उम्र दवाई खाओगे और फिर उसी के साथ चले जाओगे, ठीक है। तो ये गलतियाँ आप ना करें। और मैं प्रार्थना करूँगा कि जहाँ भी आप रहें खुश रहें। अगर आप खुश हो तो अंदर से फिट हो, और जब अंदर से फिट हो तो आपकी स्किन भी हेल्दी है। मैं तरीका बताऊंगा कि कैसे खुश रहना है, कैसे जो आप चाहते हैं वो आप पा सकते हैं। तो <clears throat> मैं प्रार्थना करूंगा जहां भी आप हैं आप खुश रहें, आप हेल्दी रहें और परमात्मा सभी का भला करे।